हमारी पार्ठी जन्ता दल युनाइटेड भारत की जन्ता पार्ठी संसद्य दल के नेता आदर निये स्री नरेंदर मोदी जी को भारत के प्रधान मंत्री पद के लिए समर्थन देती है और ये बहुती खुसी की बात है दस साल से ये प्रधान मंत्री हैं और फिर प्रधान मंत्री होने जा रहे हैं और इन्होंने पूरे देश की सेवा की अब पूरा भरोसा है कि जो कुछ भी बचा है अगली बार ये सब पूरा कर देंगे जो भी हर राज्य का है और हम लोग पूरे तौर पर सब दिन इनके साथ रहेंगे और आप जान लिजे कि कुछ लोग हम लोगो तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आईएगा न ते इस बार हम देखे हैं कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है अगली बार सब हारेगा हमको पुरा भरोता बिना मतलब का बात बोल-बोल करके क्या किया है यह सब कोई काम किया है उन लोगों ने आज तक कोई काम नहीं किया लेकिन आपने इतनी सेवा की है और उसके बाद इस तरह से हुआ है तब इस पार फिर जो मौका मिला है तो इस मौका के बाद आगे अब उन लोगों के लिए कोई कुंजाइस नहीं रहेगा तो इसलिए हम लोग तो पूरे तोर पर हर तरह से जो आप चाहिएगा उस काम के लिए हम लोग लगे रहेंगे और बहुत अच्छा होगा आप जितने लोग साथ हुए हैं अब बहुत अच्छा है हम मिल करके सब लोग चलेंगे और हम लोग पूरा आपके साथ रहेंगे और आप पूरे धेस को कितना आगे पढ़ाएंगे यह बहुत कीशी की बास होगी यही हम लोग को कहना है अब मेरा आग्रह यही है कि जल्दी से आपका काम सुरू हो जाया सपतगरन हो जाया अब आप एतवार को करने वाले हैं तो हम तो चाहते थे कि आजो हो जाता तो अच्छाता है लेकिन आपके जब इच्छा है तो जब भी हो जितना तेजी से काम हो जाया तो बहुत अच्छा है और पूरे देश में इसका बहुत सदस्यों का स्वागत करते हुए मैं मेरे प्रधान मंत्री आधनिया नरेंद्र मोदी जी को बधाई देता हूँ आपकी वज़ा से NDA को ये प्रचन जीत हासिल हुई है इसका श्रे आपको जाता है सर ये कोई सामाने बात नहीं थे कि लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री जी के नेत्रे तुमें इंडिये को इतनी बड़ी जीत मिलती गई हम लोग सर जब छेतर में जाते थे आपके नाम पर जिस तरीके का उसा देखने को मिलता था ये हम सब के लिए गर्व की बात होती थी कि हमारे नेता एक ऐसा नेत्रे तो करता हम लोग के पास इस सदन में मौझूद तमाम वरिश नेताओं का अभिवादन करते हुए मैं चिराग पासवान जो यहां पर प्रस्ताव माननिये रक्षा मंत्री जी आदनिये राजना सिंग जी के द्वारा आया है मैं चिराग पासवान मेरी पार्टी लोग जन्शक्ती पार्टी राम वि मेरे पिता आदनिये राम विलास पासवान जी ने एक सपना देखा था और उन्होंने हमेशा कहा था कि मैं उस घर में दिया जलाने चला हूँ जिस घर में सदियों से अंदेरा है मुझे लगता है उनके इस सपने को उनके इस लक्षे को और करोड़ों देश्वासियों को अ झाल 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 झाल